हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं हूं SHAHNAWAZ KHAN और आप देख रहे हैं Kool Star Tech. दोस्तों आज आ गए हैं मेरे को नई वीडियो लेके। I hope कि आज फिर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये है ब्लू स्टार का walk in chiller. दोस्तों इसमें हमें कंप्लेंट ये मिल रही है कि दोस्तों ये 8 डिग्री से नीचे इसका टेम्परेचर नहीं जा रहा है, जबकि इसका अगर हम सेट टेम्परेचर देखेंगे तो देखिए दोस्तों 2 डिग्री पे सेट है, बट दोस्तों ये 8 डिग्री से नीचे डाउन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इस पर क्या प्रॉब्लम है, आज वो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो चलिए आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इसके cold Storage में देखते हैं इसके इंडोर यूनिट प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। तो दोस्तों ये देखिए हम आ गए इसके Cold Room के अंदर। ये देखिए दोस्तों इसका ये इंडोर यूनिट है। देखिए इसमें 2 फैन लगे हुए हैं इंडोर यूनिट में, दोनों ही प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। अब हम चलेंगे दोस्तों आउटडोर यूनिट की तरफ। अब हम आउटडोर यूनिट चेक करेंगे कि प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। ये देखिए दोस्तों ये है इसका आउटडोर यूनिट, ये भी चल रहा है, बट दोस्तों इसमें टेम्परेचर नहीं आ रहा, उसकी क्या प्रॉब्लम है। तो उसके लिए दोस्तों हम इसमें सबसे पहले गैस चेक करते हैं कि इसमें कितना प्रेशर बता रहा है गैस का। देखिए दोस्तों सक्शन का पाइप ठंडा तो हो रहा है, बट जितना होना चाहिए उतना ठंडा पाइप नहीं हो रहा है। और दोस्तों इसमें एक ये प्रॉब्लम आ रही है कि थोड़ी देर चल रहा है फिर बंद हो रहा है। तो दोस्तों जो बंद हो रहा है वो क्यों हो रहा है, वो LP की वजह से बंद हो रहा है कि मतलब इसका गैस का प्रेशर डाउन है। ये देखिए दोस्तों इसमें 40 PSI pressure बता रहा है, इसमें थोड़ा सा गैस कम है, इसलिए दोस्तों इसमें 40 PSI pressure बता रहा है। इसलिए दोस्तों ये LP से बार बार कट ऑफ हो जाता है और फिर अपने आप ऑटोमेटिक चालू हो जाता है। तो दोस्तों इसके हम लीकेज को चेक करेंगे और इसमें गैस टॉपअप करेंगे। तो दोस्तों इसके डिस्चार्ज लाइन की जो NRB की पिन है वो थोड़ी लूज़ थी, उसकी वजह से इसमें लीकेज हो रहा था, जो कि हमने अब टाइट कर दिया है। अब दोस्तों इसमें हम गैस टॉपअप करेंगे। तो दोस्तों ये देखिए हमने 404 गैस का सिलेंडर लिया है। दोस्तों ये R404 gas है, इसमें हम गैस को टॉपअप कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जितनी गैस कम होगी हम उसमें टॉपअप कर देंगे। अभी दोस्तों हमारे इसमें 40 PSI हमारा प्रेशर था। दोस्तों गैस टॉपअप करने के लिए हम इसको रनिंग कंडीशन में ही रखेंगे, मतलब हमारा आउटडोर यूनिट स्टार्ट रहेगा और हम इसमें गैस टॉपअप कर देंगे। दोस्तों अभी 40 PSI इसमें गैस है, बाकी दोस्तों हम इसमें 60 PSI करेंगे। दोस्तों जब इसमें 60 PSI हो जाएगी जब हम इसको बंद कर देंगे गैस का सिलेंडर। अभी देखिए दोस्तों 50 PSI हो चुकी है इसमें। हम इसमें तो दोस्तों जो गैस टॉपअप कर रहे हैं उसको धीरे धीरे गैस टॉपअप करना है, एकदम से हमें इसमें गैस नहीं डालना है। ये देखिए दोस्तों हमने इसके डिस्चार्ज की लाइन पे भी अपनी चार्ज लाइन लगा दी है। दोस्तों चार्ज लाइन लगाने के लिए डिस्चार्ज की लाइन पे एकदम से अगर चार्ज लाइन लगाते तो प्रेशर उड़ता है, उसके लिए हमने एक वॉल लगा के रखा है इस पर। ये देखिए दोस्तों डिस्चार्ज का प्रेशर हमारा 250 हो चुका है और सक्शन का प्रेशर 60 PSI हो चुका है, जो कि दोस्तों बिल्कुल प्रॉपर गैस है हमारी अब इसमें।
दोस्तों अब इसमें गैस टॉपअप करने की ज़रूरत नहीं है हमें। तो दोस्तों अब हमारे Cold Room में अब प्रॉपर गैस हो चुकी है। तो दोस्तों अब हम इसके Cold Room पे चलेंगे और चेक करेंगे कि इसमें कितना टेम्परेचर आ गया है। ये देखिए दोस्तों, इसमें 3 डिग्री टेम्परेचर आ चुका है। दोस्तों इसको चलते हुए 15 मिनट हो चुके हैं, 15 मिनट में 3 डिग्री आ गया है टेम्परेचर और 2 डिग्री पे ये कट ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह आप किसी भी Cold Room में या फिर walk in chiller में जिसमें R404 gas charge हुई है और इसमें अगर आपको गैस टॉपअप करना है तो बहुत ही आसानी से आप R404 gas top up कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।